नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल the leading brain में। आज की वीडियो में हम देखेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। मैंने यहाँ पर कुछ ऐसे वाक्य लिए हैं जो हमारे दैनिक बोलचाल में इस्तेमाल किए जाते हैं। अब उन वाक्यों को हम केवल एक शब्द में बोलना चाहते हैं तो कैसे बोल सकते हैं, तो चलिए पहले स्टार्ट करते हैं। पहले पॉइंट से यहाँ पर लिखा हुआ है भारत में बसने वाला। जो व्यक्ति भारत में रहता है उसे हम क्या कहते हैं, भारतवासी। तो यहाँ पर एक वाक्य लिखा है भारत में बसने वाला। अगर उसे मुझे एक शब्द में लिखना है तो उस शब्द को मैं लिख सकता हूँ भारतवासी। तो यहाँ पर लिख लेते हैं भारतवासी। तो आपको पता चल गया होगा कि भारत में रहने वाले या भारत में बसने वाले व्यक्ति को भारतवासी कहा जाता है। दूसरा यहाँ पर है गांव में रहने वाला। वह व्यक्ति जो गांव में रहता है उसे हम क्या कहते हैं, ग्रामीण। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, एक शब्द में ग्रामीण हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ग्रामीण। तीसरा है हमारा शहर में रहने वाला। जो व्यक्ति शहर में रहता है उसे हम क्या कहते हैं, शहरी। क्या कहते हैं, शहरी। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे शहरी। चौथा है हमारा लकड़ी का काम करने वाला। जो व्यक्ति लकड़ी का काम करता है उसे हम कहते हैं बढ़ई। तो बढ़ई कैसे लिखते हैं, ऐसे बढ़ई, ठीक है। तो बढ़ई इस तरह से लिखा जाता है। अगला है हमारा अभिनय करने वाला। तो आपको अगर मैं इंग्लिश में बोलूँ तो इसे कहते हैं हम हीरो, जो फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ा रहता है तो उसे हिंदी में अभिनय कहते हैं। तो हीरो को हिंदी में अभिनय कहा जाता है। अभिनय करने वाले को हिंदी में कहा जाता है अभिनेता। मतलब कि अगर इसे मुझे एक शब्द में लिखना है तो मैं इसको ऐसे लिखूंगा, अभिनेता। अगला है हमारा शिकार करने वाला। तो शिकार करने वाले के लिए शब्द का इस्तेमाल किया जाता है शिकारी। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, शिकारी। तो इसका उत्तर लिखेंगे हम शिकारी। तो उसके बाद अगला आता है मिट्टी के बर्तन बनाने वाला। जो व्यक्ति मिट्टी के बर्तन बनाता है उसे हम क्या कहते हैं, कुम्हार। तो अब ऐसे थोड़ी ना बोलेंगे कि मिट्टी के बर्तन बनाने वाले व्यक्ति के पास चला जा, हम उसके लिए केवल एक ही शब्द का इस्तेमाल करेंगे, कुम्हार। तो इन्हीं को कहते हैं अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। नेक्स्ट आता है खेती करने वाला। जो व्यक्ति खेती से रिलेटेड काम करता है, खेती से जुड़े हुए कार्य को करता है, उसे हम क्या कहते हैं, किसान। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा, किसान हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे किसान। अगला है हमारा दूसरों का उपकार करने वाला। तो इसका उत्तर हो जाएगा परोपकारी। क्या हो जाएगा, परोपकारी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे परोपकारी। अगला है व्यापार करने वाला। जो व्यक्ति बिजनेस से जुड़ा है, जो व्यापार से जुड़ा है, उस व्यक्ति को हम कहते हैं व्यापारी। एक शब्द में व्यापारी। तो व्यापारी कुछ इस तरह से लिखा जाता है। अगला है हमारा लालच करने वाला। तो लालच करने वाले व्यक्ति को हम क्या कहते हैं, लालची। जिसको लालच होता है किसी भी चीज का उसको हम क्या कहते हैं, लालची। अगला है हमारा हर रोज होने वाला। मतलब कि एक ऐसी कार्य, एक ऐसा कार्य जो हर दिन होता हो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम क्या कहते हैं, हर रोज होने वाला दैनिक। तो यहाँ पर हम लिख देंगे दैनिक, है ना। जैसे कि सूरज का उगना, उस ये भी एक दैनिक कार्य है। अगला क्या हो जाएगा, सप्ताह में एक बार होने वाला। सप्ताह का मतलब वन वीक, है ना। एक हफ्ते में जो चीज होती है उसे हम क्या कहते हैं, साप्ताहिक। तो साप्ताहिक कुछ इस तरह से लिखा जाता है। ये आधा पा है, ता और हिक, साप्ताहिक, ठीक है। तो साप्ताहिक को कुछ इस तरह से लिखा जाता है। अगला है हमारा मास में एक बार होने वाला। तो मास को अगर हम ढंग से बोले तो मास मतलब होता है महीना। तो एक महीने में एक महीने में एक बार होने वाली जो चीज है उसे हम कहते हैं मासिक। तो इसका उत्तर हो जाएगा मासिक। तो मासिक को कुछ इस तरह से लिखा जाता है।
अगला है हमारा वर्ष में एक बार होने वाला, मतलब कि कोई भी एक ऐसा कार्य जो वर्ष में एक बार होता हो, जैसे कि दिवाली का एक साल में एक बार होना, और भी उदाहरण हो सकते हैं। तो वर्ष में एक बार होने वाले क्रिया को हम कहते हैं वार्षिक। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? वार्षिक। अब हम बोलेंगे कि ये कार्य वार्षिक में होता है, ना कि इस बड़े से सब वाक्य के वाक्य को हम इस्तेमाल करेंगे। अगला है जो शाक सब्जी खाता हो, तो शाक सब्जी खाने वाले व्यक्ति या फिर जानवर को हम क्या कहते हैं? शाकाहारी। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे? शाकाहारी। तो इसका उत्तर हो जाएगा शाकाहारी। अगला है हमारा जो मांस खाता हो, ठीक है, ऐसा जानवर या फिर ऐसा व्यक्ति जो मांस खाता हो उसे हम क्या नाम देते हैं? मांसाहारी। मांसाहारी। तो ये मांसाहारी हो गया, लेकिन होता है प्रॉपर मांसाहारी, तो इसलिए यहाँ पर एक बिंदु लगा देनी है, ठीक है, मांसाहारी। अगला है लास्ट, जो सत्य बोलता हो, मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो सत्य बोलता हो, कभी भी झूठ ना बोले, उसे हम क्या कहेंगे? सत्यवादी। तो यहाँ पर हम लिख देंगे सत्य, या आधा ता है, सत्यवादी। तो ये थे टोटल कुछ 18 अनेक शब्दों के लिए एक शब्द, और इनके वाक्य को एक शब्द में क्या बोला जाता है, तो यहाँ पर हमने इसको भी देख लिया। तो आपको समझ आ गया होगा कि किस तरह से अनेक शब्दों के लिए एक शब्द यूज किया जाता है अपने डेली बोलचाल में। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना। ऐसी ही बेसिक हिंदी, बेसिक इंग्लिश और बेसिक मैथ के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, और जो बेल आइकन है उसे जरूर प्रेस करना ताकि आपके फोन पे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको जरूर मिलती रहे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।